Hi guys, I'm Nishant Chahar. I'm a software engineer at Microsoft and I have recently graduated from N S I T. अब N S U T बोलते हैं उसको। सो, यार आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं N S I T versus D T U versus triple I T Delhi. काफ़ी ज़्यादा यार बच्चों का ये डाउट होता है when they are choosing a college, when they are choosing a branch की कौन सी ब्रांच को कौन सी प्रेफरेंस देनी चाहिए, कौन सा कॉलेज कौन से कॉलेज से बेटर है इन सम टर्म्स, प्लेसमेंट्स किसकी अच्छी हैं, कॉलेज लाइफ किसकी अच्छी है, इंफ्रास्ट्रक्चर किसका अच्छा है, सारी चीज़ों के बारे में आज इस वीडियो में हम बात करेंगे। मैंने तीनों कॉलेजेस को यार सात क्राइटेरियाज में रेट किया हुआ है एंड टोटल उनका स्कोर आया है एक आउट ऑफ सेवेंटी। तो उसके बारे में बताऊंगा एंड लास्ट में तुम्हें एक आ, मैं दे दूंगा कि कौन से ऑर्डर में तुम्हें अपनी प्रेफरेंसेस फिल करने चाहिए jac के लिए अकॉर्डिंग टू मी। उसमें तुम अपने हिसाब से चेंजेस कर सकते हो, कुछ चीज़ें मैं बताऊंगा क्या तुम्हें कंसिडर करना चाहिए when you are filling the choices. तो बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। सर फर्स्ट ऑफ ऑल जाके वीडियो को लाइक कर दो और जो भी तुम कॉलेज ज्वाइन करना चाहोगे वीडियो के एंड में उसको जाके लिख देना कॉलेज अपना, मतलब कॉलेज का नाम एंड उसके आगे ओपी लगा देना, ठीक है। कमेंट्स में जाके ज़रूर उसको लिख देना। एंड यार अगर इन तीनों के अलावा कोई और कॉलेज भी तुम ज्वाइन करने वाले हो या ज्वाइन कर चुके हो उसके बारे में तुम लिख सकते हो बिल्कुल, ठीक है। अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यार आ, सात क्राइटेरियाज कौन से मैं तुम्हें वो बता देता हूँ। पहला है लोकेशन, सेकंड is placements, तीसरा है तुम्हारा फेस्ट एंड क्लब्स और कॉलेज लाइफ, उसके बाद fourth is your attendance criteria, fifth is your research work और फर्दर स्टडीज, उसके बाद sixth is your fees and seventh is your brand name. तो ये सारे क्राइटेरियाज हैं, मोस्टली इन्हीं क्राइटेरियाज पे हम कॉलेज यार अपना चूज़ कर रहे होते हैं। तो सबके बारे में बताता हूँ बारी बारी। फर्स्ट is location. यार लोकेशन सबसे सही अब इस टाइम पे N S U T की है because it's in Dwarka and Dwarka में लाइक कनेक्टिविटी काफ़ी ईजी है, मेट्रो स्टेशन बहुत ज़्यादा पास है N S U T के। अब वेगस मॉल भी खुल गया है, ठीक है, चिल करने के लिए अगर कॉलेज में नहीं चिल कर पा रहे हो तो Vegas mall is like five ten minutes walk, ठीक है, वॉक करके तुम जा सकते हो। पी वी आर है वहाँ पे, ठीक है, फूड कोर्ट है वहाँ पे बढ़िया सा, मेस का खाना नहीं खाना तो मैं जाके वहाँ पे मस्त पे लो। और उसके बाद नेक्स्ट है यार तुम्हारा triple I T. Triple I T को मैंने आठ स्कोर किया है because triple I T is a good location, ठीक है, ओखला इंडस्ट्रियल एरिया के वहाँ पे, बट वहाँ से मतलब मेट्रो कनेक्टिविटी काफ़ी सही है, थोड़ा सा वॉक करके तुम्हें मेट्रो के पास पहुँच जाते हो एंड फिर वहाँ से कहीं भी जा सकते हो, पास में तुम्हें नेहरू प्लेस मिल जाता है, हौज़ खास वगैरह तुम जा सकते हो एंड वहाँ पे भी मतलब बाहर जाने के लिए काफ़ी सही है। तो location wise triple I T Delhi is also at a good location. Finally यार it comes to D T U. D T U थोड़ा सा ना ऑफ जाके है, बवाना में है D T U and वहाँ से मेट्रो थोड़ी दूर है यार, वहाँ से रिक्शा लेनी पड़ती है एंड बीस मिनट अराउंड लग जाते हैं रिक्शा से D T U जाने में। मैं फेस्ट के लिए गया था दो बार and it is a real pain, ठीक है, वहाँ से D T U जाना, ठीक है। बाकी यार D T U से तुम फिर जा सकते हो और घूमने वगैरह रोहिणी जा सकते हो तुम एंड काफ़ी और चीज़ें भी हैं, बट इसलिए उसको साथ दिया है because यार मेट्रो तक इतनी ईजी कनेक्टिविटी नहीं है, रिक्शा का वेट करो, रिक्शा में जाओ एंड थोड़ा डिफिकल्ट सा मामला रह जाता है। नेक्स्ट जो क्राइटेरिया मैंने चूज़ किया यार वो प्लेसमेंट्स है। प्लेसमेंट्स वाले क्राइटेरिया पे जाने से पहले तुम्हारे लिए एक मैसेज है, ठीक है।
ठीक है यार, ऐसे प्लेसमेंट्स की बात आई गई है तो प्लेसमेंट्स के लिए you will need to learn coding, right? And coding की बात आते ही you must have heard about a platform called Coding Ninjas. अब Coding Ninjas क्या है यार? Coding Ninjas is one of the largest coding educational platform in India. वहाँ पे यार तुम्हें बहुत सारे कोर्सेज मिल जाते हैं।
And यार uh, मैंने खुद अपना सेकेंड ईयर में जो डी एस ए का कोर्स किया था वो वहीं से किया था। So my experience was really good, ठीक है। वहाँ पे जो टीचर्स हैं यार वो स्टैनफोर्ड एंड I I T के पास आउट हैं, उन्होंने फेसबुक एंड अमेजन में काम किया हुआ है। जो यार कोर्सेज हैं वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रक्चर्ड है, ठीक है। उसमें तुम्हें काफ़ी सारी हिंट वीडियोस वगैरह मिल जाती है। अगर हम सी प्लस प्लस वाले कोर्स का एग्जाम्पल लें तो उसमें two hundred plus hint videos हैं। एंड अगर यार तुम्हें कुछ समझ नहीं आ रहा है, हिंट वीडियो देख के भी नहीं समझ आया, so you always have an option to ask a T A, and T A support से तुम तुम्हें जल्दी दो तीन घंटे के अंदर अपना आंसर मिल जाता है। So link for fifteen percent off is in the description, do check it out. अब बढ़ते आगे वीडियो की तरफ।
तो नेक्स्ट चीज़ जो हमारी थी वो प्लेसमेंट्स ही थी। तो मैं D T U और N S I T को मैंने नौ दिया है क्योंकि I have seen people getting into top companies, ठीक है, दोनों कॉलेजेस से। अब यहाँ पे एक प्री रिक्विजिट है यार, ठीक है, कॉलेज में कंपनीज आएंगी, ठीक है, वो टेस्ट वगैरह लेंगे, वो सारी चीज़ें करेंगे, but you have to prepare for that. अगर तुम ही प्रिपरेशन छोड़ दोगे तो फिर तो मतलब चाहे कोई कॉलेज हो, चाहे आई I T Delhi ही क्यों ना हो, तुम्हें डिफिकल्टी होगी एक अच्छी प्लेसमेंट निकालने में। So if you are preparing ढंग से, if you are like studying ढंग से, तो डेफिनेटली तुम्हें काफ़ी बढ़िया कंपनी, काफ़ी बढ़िया पैकेज मिल सकता है। तुम तुम्हारे सामने एक एग्जांपल तो बैठा ही है <laughs> ठीक है, तो it's on you, but colleges में कंपनीज बहुत आती हैं। और एक चीज़ और है यार, N S U T की प्लेसमेंट्स में एक दो चीज़ें और बढ़िया ये होती हैं कि कुछ कंपनीज है जो बस आई I T जाती हैं एंड N S U T आती हैं, because जो उनके को फाउंडर्स हैं या टॉप में जो लोग हैं वो N S N S U T N S I T के ग्रेजुएट्स हैं। उनमें से एक कंपनी तुम्हारी एस टी एडवाइजर्स है जो बीस लाख का बेस देती है एंड टोटल चौबीस का सी टी सी देती है, बीस लाख इन हैंड देती है, ठीक है, इन हैंड। उसके अलावा एक माई कर्मा है, वो भी सिमिलर सीन है यार उसका भी, वो भी एक साल में पच्चीस छब्बीस लाख इन हैंड तुम्हें देती है। तो ये कंपनीज जनरली बस I I T Kanpur, I I T Delhi वगैरह जाते हैं, but they also come to N S I T, D T U नहीं जाती हैं। कुछ कंपनीज D T U जाती है, N S I N S I T नहीं आती, वो थोड़ा ऊपर नीचे होता रहता है। एंड मैंने यार यहाँ पे ट्रिपल I T Delhi को आठ दिया है because यार एक तो बैच स्ट्रेंथ छोटी है यार, कंपनीज थोड़ी कम आती हैं as compare compare to N S U T D T U, but उनका एवरेज पैकेज जो है वो ज़्यादा है। It is because यार वहाँ पे सारी जो ब्रांचेज हैं वो सारी की सारी तुम्हारी सी एस रिलेटेड है, ठीक है, सी एस रिलेटेड एंड एक तुम्हारी ई सी है। तो obviously if the branches are computer science related तो जो पैकेजेस होंगे वो सारे कंप्यूटर साइंस वाले ही होंगे, तो ऑब्वियसली जो एवरेज होगा वो ऊपर जाएगा, right. D T U N S I T में नंबर ऑफ ब्रांचेस और number of fields are vast. Next जो चीज़ है यार तुम्हारी वो है fest, clubs and college life. इसमें सबसे ज़्यादा मैंने डी दिया है D T U को, D T U is nine, N S U T is seven and triple I T is six. एक तो यार आ, मत मतलब जो भी इस रिस्पेक्टिव कॉलेजेस के हैं जाके नीचे कुछ भी उल्टा सीधा कमेंट मत करना। मैंने काफ़ी दोस्तों वगैरह से पूछा था एंड थोड़ा मेरा पर्सनल ओपिनियन भी है, ठीक है, पर्सनल ओपिनियन है, ये कोई पत्थर की लकीर नहीं है कि यही सही होगा, but this is my personal opinion. D T U में यार फेस्ट वगैरह बहुत तगड़े होते हैं, ठीक है, like really they are really good, clubs वगैरह काफ़ी सही हैं, ठीक है, college life is really chill.
Triple I T Delhi में यार अब बेटर होने लग गए हैं विद टाइम, बट वहाँ पे यार अकेडमिक स्ट्रेस जो तुम्हारा होता है, अकेडमिक प्रेशर जो होता है, स्ट्रेस नहीं, वो थोड़ा ज़्यादा होता है as compare to D T U and N S U T. तो उस वजह से यार उसको थोड़ा सा कम मिला because बच्चों को इतना टाइम नहीं मिल पाता to indulge in these activities as well. But as compare to that D T U N S U T में वो थोड़ा है लीनियंसी है, because triple I T Delhi में प्लेजरिज्म चेक, तुम्हें असाइनमेंट्स टाइम पे सबमिट करने होते हैं, सारे असाइनमेंट्स खुद करने होते हैं, that is good for your academics, but overall growth में थोड़ा सा हैम्पर कर जाती चीज़ें। N S U T triple N S U T D T U में वही होता है, एक बंदा असाइनमेंट करता है, सारे बंदे कॉपी करते हैं, तो वो दो दिन पहले हो जाता है। अभी अभी तो यही चल रहा है। बाकी यार एन एस यू टी को सेवन दिया है because societies हैं, क्लब्स हैं, बट अटेंडेंस क्राइटेरिया थोड़ा ज़्यादा है as compare to D T U, तो वही टाइम कंस्ट्रेंट्स थोड़े आ जाते हैं। एंड फेस्ट यार सही होता है but not that great as D T U, मतलब मैंने खुद काम किया है बट नहीं नहीं हो पाता, वो डी टी यू मैच नहीं कर पाता, तो that is the truth. Next is your attendance criteria, D T U में काफ़ी चला है, fifty percent attendance criteria generally होता है, ठीक है, तुम्हें डिटेन नहीं करते हैं। ट्रिपल I T Delhi में यार अटेंडेंस क्राइटेरिया का एट मान लो तुम, क्योंकि ये मतलब जो तुम्हारी क्लासेस होती हैं उसमें attendance criteria as such professors पे डिपेंड करता है, ठीक है। बट एक चीज़ और होती है कि जो तुम्हें प्रोफेसर्स पढ़ाते हैं डायरेक्टली वहीं से क्वेश्चंस पूछ लेते हैं, ऐसा नहीं कि तुम्हें कोई बुक देंगे उससे रेफरेंस करके उससे रेफर करके तुम पढ़ सकते हो, वो डायरेक्टली क्वेश्चंस पूछ लेते हैं। तो अगर तुमने क्लास नहीं अटेंड करी तो तुम्हें काफ़ी ज़्यादा लॉस हो सकता है। मतलब ये मेरे खुद दोस्त ने बताया था जो अभी ग्रेजुएट हुआ, मैंने हरमन से भी पूछा था, तो दोनों के सेम सिमिलर सिमिलर से रिव्यूज़ थे। उसके बाद यार एन एस यू टी में attendance criteria seventy five percent है, एंड अब नए रूल्स आने के बाद यार तुम्हें मिड सेम से पहले भी सेवेंटी फाइव परसेंट करने पड़ता है, एंड उसके बाद टोटल भी तुम्हारी सेवेंटी फाइव परसेंट होनी चाहिए। अगर तुम मिड सेम से पहले नहीं करते तो तुम्हें मिड सेम्स में नहीं बैठने देते हैं, and that is the truth, मतलब नहीं बैठने देते हैं लेजिट, मैंने देखा है जूनियर्स को जिनको नहीं बैठने देते हैं, तो ये एक थोड़ा सा डाउन साइड है यार, तो इसलिए इसको सेवन दिया अटेंडेंस में। नेक्स्ट is यार your research work further studies. अब रिसर्च वर्क के मामले में D T U N S I T बराबर हैं, छः मान लो, ठीक है, इतने ज़्यादा रिसर्च सेंट्रिक नहीं है कॉलेजेस, प्लेसमेंट सेंट्रिक ज़्यादा हैं। Triple I T Delhi on the opposite side, उसको रिसर्च में नौ दिया है मैंने, because यार N S U T N S और डी टी यू के लोग भी जाके वहाँ पे रिसर्च कर रहे होते हैं, उनकी रिसर्च लैब बहुत ज़्यादा बढ़िया है, मतलब लिटरली बहुत ज़्यादा बढ़िया है, तो बनता है यार नौ मिलना। एंड यार मतलब फैसिलिटीज़ वगैरह के हिसाब से triple I T Delhi is really good, infrastructure काफ़ी अच्छा है, लैब्स काफ़ी ज़्यादा हैं, हर चीज़ की लैब है, तुम्हें जो चीज़ चाहिए होगी कंप्यूटर साइंस रिलेटेड उसकी तुम्हें लैब वहाँ मिल जाएगी। नेक्स्ट चीज़ जो तुम्हारी यार वो फीस है। अब डी टी यू और एन एस I T की फीस यार as compare to triple I T कम है, फीस वगैरह तुम्हें यहाँ पे स्क्रीन पे दिख रही होगी तीनों कॉलेज की कितनी कितनी है, तो इसलिए फीस के मामले में ट्रिपल I T Delhi को फाइव मिला है।
बाकी N S U T D T U को एट एट मिला है, ठीक है। बट अगर तुम मतलब फीस अफोर्ड कर सकते हो तो ट्रिपल I T Delhi ज़रूर जा सकते हो। रैंक्स वगैरह का मैं आगे बताता हूँ। ट्रिपल I T Delhi में एक और बेनिफिट होता है, if you have like scored एक मतलब परसेंटाइल होती है, उससे ऊपर अगर तुमने स्कोर किया हुआ है अपने बोर्ड्स में तो तुम्हें बोनस मार्क्स मिलते हैं। एंड ऐसे ही कई और चीज़ों के लिए होता है, ताकि जैसे ओलंपियाड में तुमने नेशनल लेवल पे कुछ किया हो, तुमने किसी कॉम्पिटिशन में नेशनल लेवल पे किया हो, एथलेटिक्स हो चाहे आर्ट एंड क्राफ्ट हो, मतलब काफ़ी सारे क्राइटेरियाज होते हैं, उससे तुम्हारी रैंक एक कैलकुलेट करते हैं ट्रिपल I T Delhi के लिए, एंड उसके हिसाब से तुम्हें एडमिशन्स वगैरह मिलते हैं। एंड तो इस रैंक से यार काफ़ी ज़्यादा शिफ्ट आ जाता है। मेरे दोस्त को कंप्यूटर साइंस मिली थी ten thousand eleven thousand rank के अराउंड, तो तुम देख सकते हो कंप्यूटर साइंस और किसी कॉलेज में नहीं मिलेगी इतनी रैंक पे। अब फाइनली हम आ गए यार ब्रांड नेम पे। ब्रांड नेम यार सबसे ज़्यादा dtu का है, क्योंकि यार बहुत पुराना है यार, और ऊपर से उसके नाम में ही दिल्ली आता है। तुम्हें अपने रिलेटिव्स को या किसी को भी बताना नहीं पड़ेगा कि तुम कौन से कॉलेज से हो, तुम बस dtu बोलोगे एंड they will understand, अच्छा Delhi technological university. Triple I T Delhi का भी ब्रांड नेम सही है यार, और nsut और ट्रिपल I T का मैंने बराबर रखा है seven seven. Triple I T is like comparatively new because वो two thousand eight two thousand nine के अराउंड स्टार्ट हुआ था। nsut इसलिए क्योंकि यार यार नाम चेंज होता रहता है, लोग nsit से फेमिलियर होने लगे थे, अभी nsut हो गया तो फिर से वही माइंडसेट आ गया लोगों के यार कि nsut क्या है। कई बार मेरे को, मैंने खुद ये एक्सपीरियंस किया, लोग बोलते हैं I P A college है क्या, बट ठीक है उससे फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए इतना ज़्यादा, ठीक है। तो यार टोटल स्कोर जो है वो यही आए, D T U is fifty six out of seventy, triple I T is fifty one and N S U T is fifty three. तो अब ब्रांचेस वगैरह पे चलते हैं कि कौन सी ब्रांच तुम्हें किसके ऊपर प्रेफर करनी चाहिए। तो चलो ठीक है यार, तुम ये देख सकते हो पहले तो जो लास्ट ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी की क्लोजिंग रैंक्स हैं वो ये हैं, ठीक है। ये सारी तुम्हारी क्लोजिंग रैंक्स हैं लास्ट ईयर की। इनके अकॉर्डिंग नहीं किया है मैंने बाइफरकेट, मैंने कुछ अपनी नॉलेज भी डाली है इसमें, एंड कुछ इस साल की प्लेसमेंट स्टार्ट या इंटर्नशिप्स में कौन सी ब्रांचेस को बैठने दिया था कंपनीज ने, एंड वो सारी मिला के मैंने एक और लिस्ट बनाई है, ठीक है। ये यार कॉलेज प्रवेश पे तुम जा सकते हो, तुम क्लोजिंग रैंक्स देख सकते हो, मैंने बस जनरल की डाली है। तुम अगर कैटेगरी वाइज देखना चाहते हो उसकी देख सकते हो, और आउटसाइड दिल्ली की देखना चाहते हो उसकी जाके देख सकते हो। कॉलेज प्रवेश पे जाना एंड सर्च that, ठीक है। तो यार मैंने सबसे ऊपर N S U T C O E को इसलिए रखा है क्योंकि C S I A I वैसे सबसे ज़्यादा प्रेफर करी थी। एक चीज़ मतलब दो तीन पॉइंट्स हैं वो मेरी सुन लो तुम। एक तो स्पेशलाइजेशन यार बैचलर्स में सही नहीं होती because you have not studied मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस या मशीन लर्निंग। क्या पता तुम्हें वो चीज़ सही ना लगे, क्या पता वो तुम्हें चीज़ समझ ना आए, तो why to get a branch जिसमें तुम पहले से ही तुम्हें डिसाइडेड है कि यार मेरे को तो ए आई करना है, ठीक है। तो मेरे को वो चीज़ कभी सही नहीं लगी क्योंकि स्पेशलाइजेशन का यार तुम्हें भरोसा ही नहीं है कि तुम्हें वो चीज़ पसंद आएगी या नहीं आएगी। तो it's not good to take specialization when you are doing your bachelors, honestly, मतलब मेरा ये ओपिनियन है। सेकंड चीज़ यार सी एस ए आई को इंटर्नशिप टाइम पे कुछ एक दो कंपनीज ने अलाउ नहीं किया था because कुछ कोर्सेज जो थे, कुछ सब्जेक्ट जो थे उनके उस टाइम तक नहीं कंप्लीट हो रखे थे एंड शायद आगे जाके सेमेस्टर्स में होने वाले थे, तो इस वजह से कुछ मतलब कंपनीज ने नहीं अलाउ किया था। सो, सबसे सेफ बेट मेरे हिसाब से N S U T C O E ही है। एंड यार बेटर है यार, मतलब क्योंकि तुम बाद में जाके इलेक्टिव्स वगैरह ले सकते हो। तुम्हें अगर ए आई में इंटरेस्ट आ जाए, तुमने खुद पढ़ के देखा तो you can definitely choose A I बाद में जाके, तो पहले से ही प्री डिफाइन करके क्यों जाना है। सो, इसलिए first preference is N S U T C O E, second is N S U T C S A I, ठीक है, computer science and artificial intelligence. उसके बाद यार D T U C O E है, फिर triple I T Delhi C O E है। ट्रिपल I T Delhi को तुम ऊपर ला सकते हो अगर तुम फीस वगैरह देने में तुम्हें कोई प्रॉब्लम नहीं है। एंड यहाँ पे ना तुम एक दो चीज़ें चेंज कर सकते हो। अगर तुम्हें कंप्यूटर साइंस मिल रही है nsut या dtu में, या फिर I T मिल रही है, या फिर सॉफ्टवेयर मिल रही है, एंड तुम आउटसाइड दिल्ली हो या फिर दिल्ली वाले हो, तो डेफिनेटली ले लो, ठीक है, ज़्यादा सोचने की ज़रूरत ही नहीं है। आउटसाइड दिल्ली वाले हो तो बिल्कुल ही बिल्कुल ले लो, बिल्कुल अगर तुम्हें मिल रही है। और अगर तुम्हें कोई और एन I T या फिर आई I T में अच्छी ब्रांच नहीं मिल रही है, या फिर तुम जाना नहीं चाहते, दिल्ली में रहना चाहते हो, तो these are the best options. And distance वगैरह देख लेना, अगर तुम आउटसाइड दिल्ली हो तो nsut में पक्का पक्का तुम्हें हॉस्टल मिल जाएगा, dtu में फिर भी चांसेस कम होते हैं, तो ये चीज़ ध्यान रख लेना। उसके बाद यार triple I T Delhi C S A I D T U के बाद, उसके बाद N S U T I T, मतलब I T तक nsut को मैं dtu के ऊपर प्रेफर करता हूँ, because मतलब है भाई प्लेसमेंट्स हैं बढ़िया है, मतलब सी एस और I T वाली तो हैं ही, मतलब काफ़ी सही। उसके बाद यार D T U I T, D T U software, triple I T Delhi C S A M, ठीक है, कंप्यूटर साइंस एंड मैथमेटिक्स, फिर D T U Mac, N S U T उसके बाद मैक, then उसके बाद यार N S U T I T N S. अब तुम बोलोगे यार I T N S को तुमने फिर से ऊपर क्यों नहीं रखा मैक के? मैंने जो पहले बताई थी यार कोर सब्जेक्ट नहीं है, ठीक है, स्पेशलाइजेशन है, क्या पता तुम्हें नेटवर्क्स में इतना ज़्यादा इंटरेस्ट ना आए। So it's better to take a core subject that is mathematics and computing core है, तो that is better than, मेरे हिसाब से that is better than your I T N S. Next is यार your N S U T C S D S. Similarly यार यहाँ पे भी एक तो ये मेन कैंपस में नहीं है, दूसरी बात ये स्पेशलाइजेशन है। सो, मैं तो प्रेफर करूँगा यार तुम मेन कैंपस में ही लो, अगर तुम्हें ब्रांचेस मिल रही हैं तो better, rather than going to west campus और ईस्ट कैंपस, क्योंकि वो बिल्कुल डिस्कनेक्टेड है एक तो यार, और मतलब अभी कंफर्म नहीं है कि प्लेसमेंट्स कहाँ होंगी, क्यों रिस्क लेना है तुम्हें, मतलब मेरे हिसाब से रिस्क नहीं लेना चाहिए। एक ब्रांच कम मिल जाएगी, मतलब जैसे अगर यहाँ पे तुम्हें सी एस डी एस मिल रही है तो शायद nsut में I T मिल जाएगी, राइट, ठीक है यार। आठ हज़ार पे क्लोज हुई थी तो आठ हज़ार पे तुम्हें N S I T I T मिल जाएगी, मतलब आराम से N S U T I T तो मिल ही जाएगी, तुम वो ले सकते हो। मेरे हिसाब से यार सी एस डी एस से बेटर तुम N S U T I T ले लो, क्योंकि I T में मार्क्स मिलना काफ़ी ईजी होता है, मेरा पर्सनल ओपिनियन है। एंड मैंने देखा है लोगों को काफ़ी कम मेहनत करके काफ़ी अच्छी सी जी पी लाते हुए I T में। I T के टीचर्स भी काफ़ी सपोर्टिव हैं, तो rather than going to C S D S go for N S U T I T. Similarly यार उसके बाद तुम देख सकते हो N S U T C S D S हो गया, triple I T C S A D हो गया, triple I T C S S S हो गया, मतलब computer science bio sciences, because ये सारी कंप्यूटर साइंस वाली ब्रांचेस हैं, इनको तुम ई सी से ऊपर प्रेफर कर सकते हो। उसके बाद यार D T U E C, triple I T Delhi E C, then N S U T E C E.
N S U T E C थोड़ी सी टफ है, ठीक है, one of the toughest like curriculum वगैरह भी थोड़ा टफ होता है N S U T में ई सी ई का। तो अगर तुम्हें मतलब अगर तुम्हें ई सी ई ही करनी है, मतलब ई सी ई में ही तुम्हें अपना करियर बनाना है, तुम्हें कोर में जाना है, तो definitely prefer N S U T E C E above those two. But अगर तुम्हें कोर में नहीं जाना है, ठीक है, तुम्हें कंप्यूटर साइंस की तरफ जाना है, तो प्रेफर डी टी यू और ट्रिपल I T की ई सी ई। मतलब मैं तो dtu से भी ऊपर ट्रिपल I T की ई सी ई को प्रेफर कर लूँगा अगर मेरे को कंप्यूटर साइंस का पता है कि मेरे को कंप्यूटर साइंस ही जाना है तो। उसके बाद यार dtu ई, उसके बाद N S U T E C specialization वाली, then D T U mechanical, then N S U T I C E, because D T U की mechanical is little better than like N S U T की आई सी ई, because अब ब्रांचेस बढ़ चुकी हैं, तो आई सी ई पहले काफ़ी बेटर हुआ करती थी। अब यार तुम्हें पता नहीं कि कितनी कंपनीज अलाउ करेंगे, कितनी कंपनीज में बैठने दिया जाएगा। So D T U mechanical would be a better choice because तुम्हें ब्रांड नेम मिल रहा होगा काफ़ी अच्छा। एंड इसके अलावा यार तुम्हें किसी और कॉलेज में कंप्यूटर साइंस वगैरह मिल रही हो, तुम वो भी ले सकते हो। उसके बाद वाली जितनी भी ब्रांचेज हैं यार, वो जनरली तुम्हें ब्रांड नेम के लिए तुम ले रहे होते हो, ठीक है। N S U T mechanical के बाद जितनी भी ब्रांचेज हैं, मैंने dtu वालों को ज़्यादा प्रेफर किया है because तुम मोस्टली मास्टर्स के लिए जाओगे। एंड जब मैंने N S I T N S U T choose किया था तो उस टाइम पे दिल्ली डी यू की डिग्री मिल रही होती थी, तो that's why I suggested people कि अगर तुम्हें ब्रांड नेम चाहिए तो डी यू का brand name is better than D T U का ब्रांड नेम। अगर तुम्हें बाहर जाना है फॉरेन स्टडीज़ के लिए तो डी यू ज़्यादा रिनाउंड है, तुम वो ले सकते हो। बट अब वो वाला क्राइटेरिया नहीं है, तो I would suggest you guys to go for D T U की ब्रांचेस। अगर तुम्हें मतलब पता है कि यार मास्टर्स ही करनी है, एम बी ए करना है, ठीक है, टेक में नहीं जाना है, फिर नॉन टेक में जाना है, तो dtu तुम प्रेफर कर सकते हो। बाकी तुम्हें स्क्रीन पे दिख रही होंगी, इस पूरी लिस्ट का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। एक एक last tip last tip last tip, if you are a girl and तुम्हारी रैंक थर्टी फाइव फोर्टी के बाद गई है, तो I would recommend you to get into I G D T U computer science या I T rather than going to a lower branch in N S U T, triple I T या फिर D T U, because placements बराबर है, सब कुछ बराबर है, सब कुछ सही होगा। एंड अगर तुम प्लेसमेंट्स टारगेट कर रहे हो तो that would be much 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 better, ठीक है। सारी।